अनसुने किस्सों के इन पलटते हुए पन्नों में Jubilee Kumar rajendra kumar के निजी जीवन से जुड़ी एक कहानी आपको बताते हैं। बात उस दौर की है जब rajendra kumar दिल्ली से मुंबई आए थे और एक असिस्टेंट के तौर पर एच एस रवेल के यहाँ काम कर रहे थे। एक्टिंग का सफ़र दूर था, स्टारडम तो बहुत ही दूर। तभी उनका दूर का रिश्तेदार आया और इन्हें अपने दोस्त के घर ले गया, जहां उनके दोस्त ने राजेंद्र से कहा कि बेटा राजेंद्र, हमारी एक बेटी है और हम चाहते हैं कि तुम उससे शादी कर लो। rajendra kumar ने उन्हें साफ कह दिया कि मैं एक बहुत ही गरीब आदमी हूँ, एक पेइंग गेस्ट के तौर पर यहाँ रहता हूँ। क्या आपकी बेटी इन हालातों में मेरे साथ दे पाएगी? लड़की के पिता ने rajendra kumar से कहा कि आप लड़की से बात करके देख लें। बातचीत हुई और rajendra kumar ने बात पक्की कर ली। मुश्किल तब आई जब rajendra kumar को काम की वजह से वापस दिल्ली आना पड़ा। यहाँ इनके रिश्तेदारों ने एक दिल्ली वाली लड़की देख रखी थी और उन्होंने rajendra kumar से कहा कि बेटा तुम आ ही गए हो तो शादी करके ही जाओ। rajendra kumar ने उनसे कहा कि देखिए, मैं पहले ही जुबान किसी और को दे चुका हूँ, जिस वजह से मैं दिल्ली वाला रिश्ता तो कबूल नहीं कर पाऊंगा। ये कहकर rajendra kumar मुंबई लौट गए और जहां उन्होंने पहले अपनी जुबान दी थी वहीं शादी कर ली और इसी लड़की ने इनका परिवार बसाया। अनसुने किस्सों के पलटते हुए पन्नों में और भी अनोखी दास्तां को सुनने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को।